Hello my beautiful people, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग बड़े अच्छे से रह रहे होंगे और लाइफ में सभी ज़रूरी चीज़ें बड़े अच्छे से कर रहे होंगे। सो, इस पॉजिटिव से नोट पे शुरू करेंगे आज की रीडिंग। रीडिंग रहने वाली है स्कॉर्पियो सोल ट्राइब के बारे में, यानी कि स्कॉर्पियो सोल ट्राइब की ये करियर और फाइनेंसेस और मनी के रिगार्डिंग और रीडिंग रहने वाली है, यानी कि 2024 एज अ फाइनेंशियल ईयर उन लोगों के लिए कैसा रहेगा। सो, ये एक जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, हो सकता है हर किसी से पूरी पूरी रेजोनेट ना करे, तो जितना पार्ट आपको रेजोनेट करे उतना आप रखिएगा, बाकी का आप इग्नोर कर दीजिएगा या किसी और स्कॉर्पियो सोल ट्राइब के लिए छोड़ दीजिएगा। सो, यहाँ पे ये बिल्कुल ही एक जनरल और कलेक्टिव रीडिंग है और इससे काफ़ी आइडिया आपको मिल सकता है कि 2024 कैसा रहने वाला है regarding finances, job, career, business, हम्म, और इवन स्टडीज़ के रिगार्डिंग भी, क्योंकि स्टडीज़ भी मोस्टली हम करते हैं अपने करियर को बनाने के लिए, ठीक है। सो, यहाँ से इस रीडिंग से हमें काफ़ी अच्छा सा आइडिया मिल जाएगा 2024 में क्या हमारे लिए डूज हैं, क्या डोंट्स हैं, ठीक है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या ज़्यादा करना है, क्या बिल्कुल नहीं करना है। सो, इस तरह का रहने वाला है aspect. Okay, I think eight cards मैंने पुल किए हैं और यहाँ से हमें इनफ सी इंफॉर्मेशन दो हज़ार चौबीस में फाइनेंसेस कैसे रहने वाले हैं, करियर रहने कैसा रहने वाला है, उसके रिगार्डिंग मिल जाएगी। टू ऑफ सोर्ड्स है गाइस आप लोगों के लिए भी, आप लोगों को भी काफ़ी सारा कंफ्यूजन है रिगार्डिंग करियर। डेविल का भी कार्ड आया है। हम्म। क्या बात है, स्कॉर्पियो सोल ट्राइब खुश नहीं है क्या अपनी प्रेजेंट जॉब में? जो यहाँ पे कलेक्टिवली हैवीली मुझे पिक हो रहा है कि स्कॉर्पियो सोल ट्राइब ज़्यादा खुश नहीं है अपने करियर में, अपने करियर ऑप्शन को लेके, अपनी स्ट्रीम में, जिस स्ट्रीम में पढ़ाई कर रहे हैं, या वर्क प्लेस को लेके, या वर्क को लेके इटसेल्फ ढेर सारा कंफ्यूजन भी है और टॉक्सिसिटी भी है और खुशी तो कहीं दिखाई नहीं दे रही है। सेवन ऑफ पेंटिकल्स हैं, that is good. Ten of pentacles भी बहुत अच्छे कार्ड हैं एंड नाइन ऑफ पेंटिकल्स भी हैं। सेवन नाइन टेन, वाह। और करियर की रीडिंग है, फाइनेंसेस की रीडिंग है और पेंटिकल्स के ही कार्ड आ रहे हैं। So I mean wow. Ace of Wands, so this is the deal, good. Queen of Cups है यहाँ पे एंड यहाँ पे है नाइन ऑफ वॉन्ड्स, ठीक है। तो यहाँ पे करियर का है तो वॉन्ड्स के कार्ड्स भी आए हैं, कप का कार्ड भी आया है और तीन कार्ड पेंटिकल्स के आए हैं और दो कार्ड यहाँ पे आए हैं नेगेटिव एक हिसाब से, तो उसको मैं एक्सप्लेन करूंगी why this is so. So overall tone यहाँ पे बहुत ही अच्छा पकड़ा है रीडिंग ने, अच्छी बात है, ठीक है। कंग्रेचुलेशंस गाइस, आप लोगों का 2024 जो है काफी प्रोमिसिंग सा ईयर होने वाला है, काफी प्रोमिसेस लेके आ रहा है, काफी सारे अच्छे एस्पेक्ट लेके आ रहा है, ढेर सारी एक्सपेक्टेशंस आपकी फुलफिल होंगी, ढेर सारा सक्सेस का एस्पेक्ट है यहाँ पे।
ठीक है, रीडिंग मैं डिटेल में करूंगी अभी, बट जो ओवरऑल पिक हो रहा है तो सबसे पहले शुरू करेंगे। ये दो कार्ड आते ही मैंने बोला, एक तो ये कार्ड आए सबसे पहले हैं, ठीक है। सो हो सकता है ये पास्ट में इस तरह का आपका एस्पेक्ट रहा हो, और हो सकता है जब आप इस रीडिंग को देख रहे हो उस टाइम पे भी आपका थोड़ा सा एस्पेक्ट इस तरह का हो कि <clears throat> आप किसी ऐसी जॉब में हो जहां का माहौल बिल्कुल टॉक्सिक हो। और ये कार्ड ना काफी फ्रीक्वेंट आ रहा है, जितनी मैं करियर की रीडिंग कर रही हूँ, I don't know why devil का कार्ड आ रहा है। तो क्या गाइस, क्या चल क्या रहा है, मतलब कोई भी खुश नहीं है अपने करियर में। कहीं ना कहीं पास्ट वाली जो जॉब थी आपकी सभी की सभी ऐसी थी कि आपको बिल्कुल पसंद नहीं थी, आपको बड़ा परेशान किया जा रहा था। सो, ये पास्ट की जॉब भी हो सकती है, हो सकता है आपने इसको छोड़ दिया हो, कोई और ऑप्शन ले लिया हो, कहीं किसी नई जगह पे ज्वाइन कर लिया है, न्यू ज्वाइन ही है अब आप कहीं पे, या हो सकता है आप इस तरह की जॉब को छोड़ने का सोच रहे हैं, या हो सकता है स्टिल आप इस तरह की ही जॉब में हैं। सो तीन तरह के एस्पेक्ट हैं यहाँ पे, और सभी के लिए मैंने यहाँ पे क्लियर कर दिया है कि इस तरह का आपके आसपास, आपके माहौल में, ये आपके काम का माहौल है, ठीक है। अब बहुत सारे लोग हैं जो उस तरह से काम नहीं करते हैं, लेकिन finance की रीडिंग तो वो भी देखेंगे, फाइनेंसेस तो उनके भी हैं, जिनका करियर नहीं है फाइनेंसेस तो उनके भी हैं, चाहे उनको फाइनेंसेस कोई और प्रोवाइड करता है, चाहे जैसे मर्जी है, लाइक हाउस वाइफ है, ठीक है, फाइनेंसेस तो उनके भी हैं, मनी तो उनके पास भी होता है, पैसा तो वो भी कैरी करते हैं, तो हो सकता है उनके आसपास उनके घर पे इस तरह का माहौल हो, ठीक है, या आ, कोई घर में इस तरह का इंसान हो जो अथॉरिटी होते हैं, घर की जो मुखिया होते हैं सदस्य, वो इस तरह से उनके साथ बिहेव करते हों, और ये आपके बॉस तो हो ही सकते हैं। ये एचआर फील्ड में कोई हो सकता है जो आपको परेशान करते हों, ये आपके कुलीग्स भी हो सकते हैं। ये इटसेल्फ जॉब का बहुत बार इस तरह का होता है कि जॉब्स का करिकुलम ही ऐसा होता है, करियर का एस्पेक्ट ही ऐसा होता है कि वो इटसेल्फ ही टॉक्सिक होता है। जैसे कि मैं एग्जांपल अगर मैं आपको देके बताऊं, सो प्लीज़ don't mind, जो लोग टेलीकम्युनिकेशन में काम करते हैं, लाइक जिनको है कि टारगेट है कि रोज़ दिन का जो है सौ कॉल मिलानी है रैंडम लोगों को, तो ठीक है, वहाँ पे कैसा कैसा जॉब का माहौल होता है, वो लोग आपसे कैसे बात करते हैं, बहुत अच्छे से बात नहीं करते हैं, ठीक है, वो अपना कोई काम कर रहे हैं, आप उनको फ़ोन कर देते हैं, वो डिस्टर्ब हो जाते हैं, वो आपको भला बुरा भी बोलते हैं बहुत बार। सो टेलीकम्युनिकेशन में काम करने वाले उनका जॉब इटसेल्फ ही, जॉब ही इटसेल्फ बहुत अच्छा नहीं है, और सैलरी भी वहाँ पे बहुत अच्छी नहीं होती है। सो, इस तरह के बहुत सारे लोग हैं जो इस तरह के कामों में फंसे हुए हैं, जो वो करना नहीं चाहते हैं, बट फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी की वजह से उन कामों को करते हुए, ठीक है, और उसको पसंद नहीं कर रहे हैं, और उनको पैसा भी कुछ खास नहीं मिल रहा है, और उनसे बहुत ज़्यादा काम भी लिया जा रहा है, और उनको ह्यूमिलिएट भी किया जा रहा है, उनको बेइज्जत भी किया जा रहा है, मतलब किसी भी तरह से ना रेसिप्रोकेशन अच्छा नहीं है, एनर्जी आपसे ली जा रही है अच्छे से, ठीक है, टाइम और एनर्जी आप अपना दे रहे हैं, लेकिन रेसिप्रोकेशन में कहीं ना कहीं आपको आपकी जॉब दे रही है नेगेटिविटी। और आप बहुत बहुत कंफ्यूज हैं अपनी इस प्रेजेंट जॉब को लेके कि मैं करूं कि ना करूं, आगे बढ़ूं कि ना बढ़ूं। और कुछ लोग हैं जिनके लिए न्यू प्रपोजल्स भी हैं, लेकिन वो उनमें कंफ्यूज हैं कि इस करियर ऑप्शन को लें कि ना लें, इस स्ट्रीम में पढ़ाई करें कि ना करें, देश में पढ़ाई करें कि विदेश में पढ़ाई करें, पढ़ाई अपने टाउन में करें, ठीक है, या आउट ऑफ टाउन जाके दूर जाके पढ़ाई करें, अपने स्टेट में रहें कि कहीं दूर जाएं, फैमिली के साथ रहें या फैमिली से अलग होके दूर रह के करियर को ग्रो करें। सो ढेर सारा यहाँ पे ना कंफ्यूजन है और दो इच्छाएं हैं, दो इच्छाओं में बटे हुए हैं आप लोग कि करें कि ना करें। करना आपको अच्छा नहीं लगता है बट फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी की वजह से करना पड़ता है इस तरह का टॉक्सिक जॉब। हम्म सो ये एस्पेक्ट यहाँ पे करियर के रिगार्डिंग मुझे आ रहा है कि आप अपने करियर में, चाहे वो पार्टनरशिप में हैं, बहुत सारे लोग हैं जहाँ बिजनेस है और वो पार्टनरशिप में है और वहाँ पे जो पार्टनरशिप है वो इटसेल्फ टॉक्सिक हो गई है, ठीक है। और वहाँ पे जो भी इंसान, क्योंकि कोई भी बिजनेस भी है तो आप अकेले नहीं होते हैं, आपके ऊपर भी लोग होते हैं और आपके फैमिली मेम्बर ही होते हैं। बहुत बार फैमिली बिजनेस आप देखते हैं तो उसमें भी बहुत सारे लोग होते हैं, पार्टनरशिप में चलते हैं, पार्टनर्स के पेरेंट्स भी उसमें काम करते हैं। तो उस तरह का वहाँ पे ना एक इस तरह का थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट है कि आपको लगता है कि आपको सुना नहीं जाता है और आपको समझा नहीं जाता है और आपकी बात की कोई वैल्यू नहीं है, और क्योंकि आप उम्र में छोटे हैं तो इसलिए आपके सजेशंस को नकार दिया जाता है कि चलो तुम्हें क्या पता, तुम तो कल के आए हुए हो। तो इस तरह का ढेर सारा यहाँ पे मुझे पिक हो रहा है कि आप फील करते हैं और बहुत बहुत <clears throat> स्ट्रेस में भी हैं, कॉन्फ्लिक्ट में भी हैं, टेंशन में भी हैं और चीज़ों को अनदेखा करके कहीं ना कहीं और अपनी ही साइकी के साथ लड़ लड़ के कहीं ना कहीं टाइम को स्पेंड कर रहे हैं, टाइम को पास कर रहे हैं। Just you are passing time, किसी तरह से आप लोग वहां पे टाइम को स्पेंड कर रहे हैं, निकाल रहे हैं कि चलो ठीक है, एक दिन निकला, एक महीना निकला, एक साल निकला। सो ये है आपका प्रेजेंट का और पास्ट का आपके करियर के रिगार्डिंग एस्पेक्ट। और अब हम शुरू करेंगे 2024 में हमारे लिए क्या प्रॉमिसिंग है, क्या लेके आया है 2024। अब इतने सारे प्यारे से कार्ड आए हैं कि समझ नहीं आ रहा है कि कौन से कार्ड को पहले पिक करूं। हम्म सो यहाँ पे इस कार्ड को मैं अभी साथ में ही पढ़ देती हूँ। ये नाइन ऑफ वॉन्ड्स हैं, वॉन्ड्स के कार्ड होते हैं, वॉन्ड्स के कार्ड हमेशा ही वर्क प्लेस के होते हैं। सो uh, ये भी हो सकता है कि इस जॉब को करते हुए जहाँ आप प्रेजेंट हैं, या हो सकता है जिस जॉब को आपने रिसेंटली छोड़ा हो या जिस जॉब को आप छोड़ने के बारे में सोच रहे हैं, ये भी हो सकता है कि उस जॉब में आप बड़े गार्डेड अप रहते हैं। मैंने यहाँ पे पिक किया है ना कि बहुत सारे लोग हैं जो फैमिली बिजनेस में भी हैं या पार्टनरशिप के बिजनेस में हैं, तो कहीं ना कहीं अगर चार पार्टनर हैं तो कहीं ना कहीं आप गार्डेड अप रहते हैं और सबसे ज्यादा काम भी आप ही करते हैं। यहाँ पे देखिए ना, एक इंसान कहीं ना कहीं काम करते हुए कैसे वेयर आउट हो चुका है, थक चुका है और गार्डेड अप भी है, तो कहीं ना कहीं ह्यूमिलिएशन वाला एस्पेक्ट भी मैं यहाँ पे पिक कर पा रही हूँ कि ह्यूमिलिएशन है आपके वर्क प्लेस पे। और जानबूझ के आपके आसपास के लोग, आपके बॉस और जो भी मेन है, मुखिया हैं, वो कहीं ना कहीं आपको ना ह्यूमिलिएट करते हैं। ह्यूमिलिएशन कैसे होता है? ऐसा नहीं है कि सामने खड़ा करके गालियां देते हैं, ऐसा नहीं है। Humiliation is not that. Humiliation ऐसे होता है कि आपने बहुत अच्छा आइडिया दिया, सजेशन दिया बहुत अच्छा, लेकिन उसको सुना ही नहीं, उसको अनसुना कर दिया या ऐसे बोल दिया कि तुम्हें क्या पता, ठीक है, अब ये कोई गाली तो नहीं हुई, लेकिन अच्छे से बेइज्जती हो गई सामने वाले की। जब हमने उसकी बात को सुना भी नहीं, ये बोल दिया कि तेरे को क्या पता, ठीक है, हमारे बाल जो है ना धूप में सफेद नहीं हुए, जब इस तरह की बातें हो जाती हैं तो ह्यूमिलिएशन फुल ऑन होता है और इसमें किसी ने किसी को कोई गाली भी नहीं दी है। So this is the way of our society. Society इस तरह से ही बनी हुई है कि वहाँ पे जो टॉक्सिक चीज़ें हैं ना वो पुश्त दर पुश्त चलती है, तो कोई उनको क्वेश्चन भी नहीं करता है कि ऐसा क्यों और वैसा क्यों। सो, आप काफ़ी यहाँ पे गार्डेड अप हैं कहीं ना कहीं, और काफ़ी लोगों के विरुद्ध आप हैं यहाँ पे। जो आप टारगेट है ना, काफ़ी काफ़ी लोग हैं आपके अगेंस्ट यहाँ पे ना, आपके इस वाले वर्क प्लेस पे, इस वाली जगह पे। और बहुत बार ऐसा भी है, कुछ लोगों का मैं यहाँ पे पिक कर पा रही हूँ जो एक पर्टिकुलर करियर ऑप्शन को ऑप्ट करना चाहते हैं, लेकिन पूरी फैमिली अगेंस्ट है कि नहीं, हम तुम्हें पैसे देंगे, पढ़ाएंगे लिखाएंगे, खर्च करेंगे, लेकिन करियर ऑप्शन ये लेना पड़ेगा। तो उसमें भी बहुत सारे लोग गार्डेड अप हैं। तो काफ़ी सारे लोगों के साथ काफ़ी सारे फ्रंट पे लड़ाइयाँ लड़नी पड़ रही हैं करियर में। ये यहाँ पे बहुत बहुत साफ दिख के आया है SCORPIO सोल ट्राइब में कि एक लड़ाई जैसा माहौल सा है, कहीं ना कहीं एक लड़ाई जो है ना अपने अंदर भी चल रही है और बाहर भी। और यही होता है गाइस, जो हमारे अंदर चल रहा होता है वही हमारे बाहर भी हम मैनिफेस्ट करने लगते हैं। सो, यहाँ तक का ये एस्पेक्ट है जो पास्ट का है काफ़ी कुछ, और जो काफ़ी कुछ प्रेजेंट का है। और आप इस रीडिंग को हो सकता है <clears throat> जून में देखें, जुलाई में देखें, दिसंबर में देखें, 2024 में, हो सकता है मार्च में ही देख लें, ठीक है। मैं इस रीडिंग को मार्च में बना रही हूँ, हो सकता है आप इसको मार्च में ही देख लें। आप इसको जब भी देखें आप इससे वहीं से कनेक्ट करना शुरू करें, ठीक है। और यहाँ पे इसके बाद कहानी में मोड़ आया है और बहुत अच्छा आया है। और कहीं ना कहीं एक इंसान जो काफ़ी गार्डेड अप था, उसमें उसने कुछ अपने लिए करना शुरू किया है, ठीक है ना। उसने खुद की मेहनत से, खुद के स्किल से कुछ नया करना शुरू किया है। सो, यहाँ पे बहुत सारे लोगों के लिए न्यू जॉब हो सकती है। न्यू जॉब मैं क्यों बोल रही हूँ उसका मैं रीज़न बताऊंगी, उसका मैं पहले रीज़न ही बता देती हूँ। यहाँ पे कार्ड आया है एस ऑफ वॉन्ड्स का। सो वॉन्ड्स के कार्ड इटसेल्फ ही करियर के कार्ड्स होते हैं, ठीक है। वॉन्ड्स जब भी आएंगे करियर का बहुत ही अच्छा एस्पेक्ट देके जाते हैं, वॉन्ड्स एंड पेंटिकल्स, क्योंकि आफ्टर ऑल करियर में जो हम काम करते हैं, मेहनत देते हैं, वो पैसे के लिए ही देते हैं। सो पेंटिकल तो गेन है, लेकिन काम करने के लिए चाहिए होती है हिम्मत, ताकत, तजुर्बा, ठीक है। और वो सब चीज़ें आती हैं वॉन्ड्स से, ठीक है, क्योंकि वॉन्ड्स है लकड़ी, और लकड़ी कहीं ना कहीं जब आग जलती है, लकड़ी को आप जला सकते हो, आग जला सकते हो, उससे लाइट मिलती है, उससे हीट मिलती है, ठीक है, उससे एनर्जी मिलती है। तो एनर्जी वाले कार्ड है, एनर्जेटिक, और थोड़ी जल्दी चीज़ें होती हैं वॉन्ड्स के कार्ड में ना। पेंटिकल्स तो काफ़ी टाइम लेते हैं, पेंटिकल्स वाले कार्ड में काम होने में टाइम लग जाता है, लेकिन एस ऑफ वॉन्ड्स जो है तेजी के साथ काम करते हैं।
जब आप किसी लकड़ी के लट्ठे में आग लगाते हैं तो आग लगने में कितना टाइम लगता है? सालों थोड़े ना लगते हैं, दो चार मिनट में सारी लकड़ी जल जाती है, ठीक है। तो इस तरह से ये पैशन के बहुत ही अच्छे से एनर्जेटिक वाले कार्ड होते हैं। तो कुछ एक ऐसे डिसीजन आप लाइफ में लेंगे 2024 में, और समय बदलते, किस्मत बदलते टाइम नहीं लगता है। आप हो सकता है अभी इस वाली पोजीशन में हो और आप ये सोचें कि यार ये सब बातें हैं, ये होता नहीं है, लेकिन ये सब ना ग्रह नक्षत्रों की चाल ही है जो राजा को रंक बना देती है और रंक को राजा बना देती है, करोड़पति को रोड पे ले आती है और रोड, रोड से किसी को करोड़पति बना सकती है with in fraction of time में, ठीक है। सो यहाँ पे क्योंकि डिवाइन का हैंड है और डिवाइन प्ले जब भी आता है ना तो चीज़ें बड़ी एकदम से ड्रामेटिक वे में हो जाती हैं लाइफ में। सो क्योंकि डिवाइन की प्रोटेक्शन है यहाँ पे, डिवाइन की गाइडेंस है आपको, सो कुछ ऐसा आइडिया आ जाना, कुछ ऐसा क्लिक कर जाना कि एकदम से सही दिशा में चलने लगना और उस दिशा में उस आइडिया पे काम करने लग जाना, ठीक है। और बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ, क्योंकि जब भगवान कहीं ना कहीं हमारा हाथ थामते हैं ना तो एक बड़ा ही अच्छा सा कॉन्फिडेंस ना हमारे अंदर वैसे ही आ जाता है, हम काफ़ी काफ़ी कॉन्फिडेंट भी फील करते हैं। तो मैं यहाँ पे देख रही हूँ कि एस ऑफ वॉन्ड्स के थ्रू 2024 में करियर का SCORPIO सोल ट्राइब के लिए बहुत अच्छा new opportunity, new ventures, new business ideas, new partnerships, ठीक है, इस तरह से सब कुछ ही, न्यू बिगनिंग्स, ठीक है, और न्यू टैलेंट्स, न्यू स्किल को डेवलप करना। जो वॉन्ड्स है ना वो आपके टैलेंट्स और स्किल्स को भी शो करते हैं, ठीक है। लाइक सोर्ड्स के कार्ड है वो आपके आइडियाज़, ठीक है, आपकी बुद्धि, उस तरह की चीज़ें होती हैं, लेकिन उन आइडिया पे काम करके उनको एग्जीक्यूट करना, ये वॉन्ड्स की एनर्जी होती है। तो ये यहाँ पे आपको हो सकता है कोई ऐसा करियर ऑप्शन मिले, कोई ऐसा जॉब मिले, या आप खुद का ही कोई काम करें, या आप कहें कि ठीक है कुछ दिन मैं अपना काम करके देखता हूँ, ठीक है, या फिर आप किसी भी तरह से कन्विंस कर ले। और हो सकता है जब टाइम बदले और आप अपने घर वालों को कन्विंस करें कि मुझे ये नहीं करना, मुझे ये करना है, तो हो सकता है उस टाइम वो भी कन्विंस हो जाएं, क्योंकि मैंने बताया ना ये सब समय की चाल है। समय जब आपके अगेंस्ट है तो आपको ऐसा कर देता है, ठीक है, अपनों के साथ ही युद्ध करा देता है, कहीं ना कहीं गार्डेड अप कर देता है, झगड़े करा देता है, लड़ाई कर देता है। और जब समय आपके साथ है, जब ईश्वर आपके साथ है कहीं ना कहीं, तो उस टाइम पे वही लोग जो अगेंस्ट खड़े हुए थे आपकी हाँ में हाँ भी मिलाते हैं, आपकी तारीफ भी करते हैं, आपकी बात भी सुनते हैं। वही लोग जो बोलते थे कि तुम्हें क्या पता, हम्म, हमें ज़्यादा पता है, वही लोग चुपचाप से आपकी बात भी सुनते हैं। क्यों? क्योंकि आप ऐसे बिजनेस प्रपोजल लेके आते हैं, आप ऐसे बिजनेस आइडियाज़ पे काम करते हैं, आपकी ग्रोथ ही कुछ इस तरह की होती है, ठीक है, कि उनको आपकी सुननी पड़ती है। बोलते ना झक मार के सुनना पड़ेगा, तो वो सुनना पड़ेगा उनको। तो इस तरह का यहाँ पे बहुत अच्छा सा प्यारा सा एस्पेक्ट है करियर के, उसमें कि ढेर सारी अपॉर्चुनिटीज आपको मिलेंगी और आपने बहुत सोच समझ के उन अपॉर्चुनिटीज पे काम करना है। लाइक हर एक अपॉर्चुनिटी हर किसी के लिए नहीं होती है, तो इन्वेस्ट करना है, कुछ भी नया काम करना है, पार्टनरशिप में जाना है, तो बहुत सोच समझ के फैसले लीजिएगा 2024 में। और यहाँ पे सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड भी आया है और सेवन ऑफ पेंटिकल्स कार्ड एक होता है कहीं ना कहीं, ये इंसान की एनर्जी देखिए, ये बिल्कुल गार्डेड अप है और थक गया है और टूट गया है और कहीं ना कहीं अब आराम चाहता है, लड़ना नहीं चाहता है। और इस इंसान की एनर्जी को देखिए, ये है सेवन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी, यानी कि सेवन सेवन पेंटिकल्स हैं, लेकिन थोड़ा सा मन में ना डाउट है। एक इंसान को बहुत ज़्यादा टॉक्सिसिटी, टॉक्सिसिटी में रखा जाए बहुत लंबे टाइम के लिए, इस तरह से वो दुविधा में रहे। हाँ, दुविधा इज द वर्ड, दुविधा है भाई। सोल ट्राइब को ना बहुत बहुत दुविधा में रखा गया है, कंफ्यूजन में रखा गया है, बहुत बहुत कंफ्यूज रहा है सोल ट्राइब और बहुत लंबे टाइम में ना अपने जॉब प्लेस पे, अपने वर्क प्लेस पे रहा है टॉक्सिसिटी के माहौल में। सो, जब कोई नया जॉब ऑफर आता है, कोई नई जगह पे आप शिफ्ट होते हैं, आपका माहौल बदलता है, तो काफी टाइम तक ना आप यकीन नहीं कर पाते हैं कि इज इट पॉसिबल, क्या ये हो भी गया है, क्या सच में, और क्या यहाँ पे सब कुछ ठीक रहेगा। ये भी तो लगता है ना कि ऐसा ना हो टाइम के साथ साथ ऐसा ही माहौल यहाँ पे बन जाए, ये भी लगता है हमारे को। सो, ये यहाँ पे सेल्फ डाउट थोड़ा सा है सेवन ऑफ पेंटिकल्स के थ्रू जो मैं पिक कर पा रही हूँ। वैसे भी यूनिवर्सली कलेक्टिवली कि हाँ स्कॉर्पियो सोल ट्राइब में इस नई जॉब को लेके, इस नए वेंचर को लेके, इस नए बिजनेस आइडिया को लेके कहीं ना कहीं रहेगा एक थोड़ा सा मन में खटका कि ये होगा, ये हो गया है, तो ये यहाँ पे परिस्थिति पहले जैसी तो नहीं हो जाएगी, कहीं लोग उस तरह से बिहेव तो नहीं करने लगेंगे, कहीं चीज़ें वैसे ही तो टॉक्सिक नहीं हो जाएंगी। तो थोड़ा सा इस चीज़ का रहेगा और ये नेचुरल है, इसमें ऐसी कोई बात नहीं है। मैंने आपको बता दिया है कि इसका रीज़न क्या है, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है क्योंकि यहाँ की एनर्जी ना बिल्कुल कम्प्लीटली फ्रेश है, क्योंकि डिवाइन ने आपका हाथ थाम लिया है। ठीक है, सो यहाँ पे डरने वाली, घबराने वाली कोई बात नहीं है। और यहाँ पे नाइन ऑफ पेंटिकल्स भी आया है और क्वीन ऑफ कप्स भी आया है। हम्म, सो पहले क्वीन ऑफ कप्स को मैं समझा देती हूँ। तो चाहे आप मेल हैं चाहे आप फीमेल हैं, तो ऐसा ढेर सारा चांस है कि आपके आसपास या तो आपके आसपास कोई इस, इस तरह की लेडी फिगर हो, या आपकी मदर भी हो सकती है, आपकी सिस्टर हो सकती हैं, आपकी वाइफ हो सकती हैं, आपकी गर्लफ्रेंड हो सकती हैं, या कोई भी आपकी लेडी बॉस भी हो सकती हैं। तो इस तरह का कोई भी एस्पेक्ट, ये आपकी मदर इन लॉ भी हो सकती हैं। ठीक है, इस तरह से बायस्ड करके रीडिंग को मैं नहीं करती हूँ कि ये रिलेशन ऐसा है और ये रिलेशन ऐसा है। कोई भी हो सकता है, कोई भी फीमेल फिगर आपकी लाइफ में ऐसी एंटर कर सकती है या हो सकती है जो आपको इन चीज़ों में सपोर्ट करे, आपको नए नए आइडियाज़ दे। और मोस्टली जो मुझे पिक हो रहा है ये आपकी मदर या ये आपकी वाइफ है, जो जब हर कोई आपका साथ छोड़ देगा उस टाइम पे जो कहीं ना कहीं आपको हिम्मत भी देगी, हौसला भी देगी और आपके आइडियाज को सुनेगी, समझेगी और आपको कहेगी कि ठीक है, इट्स ओके। और जब आप आउट ऑफ आइडिया हो जाएंगे, आपके आइडियाज खत्म हो जाएंगे या आपको कॉन्फिडेंस नहीं आएगा किसी एक पर्टिकुलर आइडिया पे काम करने का, तो ये आपको आइडियाज भी दे सकती हैं, ठीक है। अगर आप लेडी हैं तो ये आपके खुद की खुद की अपनी एनर्जी भी हो सकती है, ठीक है। और ये हो सकता है आपकी भी मदर, सिस्टर या इस तरह से कोई बॉस वगैरह हो, तो उस तरह का सपोर्ट। सो कहीं ना कहीं एक लेडी के थ्रू लेडी लक वाला सपोर्ट मिलते हुए, चाहे आप लेडी हैं चाहे आप जेंट्स हैं, इररेस्पेक्टिव ऑफ जेंडर्स, एक लेडी लव, एक लेडी लक, एक डिवाइन फेमिनिन अगर मैं बोलूं, सो एक डिवाइन फेमिनिन का कहीं ना कहीं आपको सपोर्ट मिलते हुए मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ। मतलब काफी नर्चरिंग आपको मिलेगी वहां से, काफी केयर जो आप बहुत सालों से मिस कर रहे हैं, बहुत महीनों से मिस कर रहे हैं, कुछ लोग तो बहुत सालों से मिस कर रहे हैं, गार्डेड अप हैं, थके हुए हैं, टूटे हुए हैं, जिन्हें एक राहत चाहिए है, ठीक है। सो उनके लिए 2024 करियर के साथ साथ ही, हालांकि करियर को ही ग्रोथ करने में हेल्प करेगी ये लेडी आपकी, सो करियर की ग्रोथ के साथ साथ आपकी लाइफ में एक टिंच ऑफ रोमांस कह लीजिए या टिंच ऑफ लव कह लीजिए, टिंच ऑफ केयरसिंग कह लीजिए, जो मर्जी कह लीजिए, इस तरह का एस्पेक्ट भी, इस, एक, इस तरह की अल्केमी भी लेके आ रही है कि आपको इमोशनल सपोर्ट भी यहाँ पे इस लेडी फिगर, इस मदर फिगर, मदर फिगर भी हो सकती है, लेडी फिगर हो सकती है, लवर फिगर हो सकती है, किसी भी तरह से किसी लेडी का सपोर्ट मिलते हुए आपको मैं देख पा रही हूँ। ये आपका ऑथेंटिक सेल्फ भी हो सकता है, ये आपकी अपनी ऑथेंटिक एनर्जी भी हो सकती है लेडीज के केस में, ठीक है। ये आपका डिवाइन फेमिनिन वाला पार्ट हो सकता है। मेल्स के केस में भी एक उनका डिवाइन फेमिनिन जो उनका ही पार्ट है वो भी हो सकता है कि उस तरह का नर्चरिंग और केयरिंग वाला एस्पेक्ट उनके अंदर ही डेवलप हो और आप कुछ इस तरह का काम करेंगे सोल ट्राइब, जिसमें आपको ये लेडी भी हेल्प करेगी, इसका लक भी हेल्प करेगा और आप भी कुछ इस तरह का काम करेंगे नर्चरिंग वाला, जैसे कि आप मेडिसिन वाला काम कर सकते हैं, मेडिसिन के रिगार्डिंग, मेडिकल फील्ड के रिगार्डिंग ढेर सारे काम हैं वो आप कर सकते हैं, या हो सकता है आप ऑलरेडी उसी फील्ड में हो, ठीक है। आप फूड का कोई बिजनेस कर सकते हैं, क्योंकि फूड का जितना भी बिजनेस है वो सारा खाना पीना, ध्यान, ठीक है ना, प्यार, केयर, ठीक है, ये सब चीज़ें आ गई ना उसमें। मेडिसिन में भी यही है कि मेडिसिन में भी किसी की हेल्थ खराब है तो उनके इमोशंस खराब हैं, फैमिली में सारा कुछ डिस्टर्ब हो जाता है। अगर आप मेडिसिन के फील्ड में हैं और थ्रू मेडिसिन योर जॉब अपने आप किसी की हेल्प करते हैं तो वो भी नर्चरिंग, केयरिंग उस तरह का आ गया है। आर्टिस्ट जितने होते हैं, ठीक है, और क्रिएटर्स जितने भी होते हैं, पोएट्स हैं, ठीक है, और राइटर्स हैं, तो उस तरह के जितने भी एस्पेक्ट हैं ये सारे फेमिनिन एस्पेक्ट हैं। तो इन इनमें से किसी भी करियर पाथ को ऑप्ट करते हुए भी मुझे आप यहाँ पे दिख रहे हैं। ढेर सारे लोग हैं, अब मैंने इतने सारे फील्ड गिनवा दिए हैं आपको। हूँ सो ये सारे फील्ड होते हैं डिवाइन फेमिनिन, जिनको ग्रो करने में हेल्प करता है। और यहाँ पे है नाइन ऑफ पेंटिकल्स है, नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, ठीक है, सेवन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी, टेन ऑफ पेंटिकल्स, यानी कि छप्पर फाड़ के, पैसे की तो कोई कमी नहीं है और पैसा मिलेगा नर्चरिंग और केयरिंग के थ्रू, मतलब उसमें आपको वो एस्पेक्ट भी मिलेंगे। इंसान कहता है कि मुझे सिर्फ पैसा मिला है लेकिन मैं बड़ा ड्राई ड्राई फील कर रहा हूँ, ठीक है, वर्क प्लेस तो ठीक है, काम कर लेता हूँ, पैसा कमा लेता हूँ, लेकिन काम करने में मन नहीं लगता है, अच्छा नहीं लग रहा है, मज़ा नहीं आ रहा है, तो वो मज़ा भी आएगा आपको काम करने में, क्योंकि काम जो है ना उस तरह का होगा कि आपकी आत्मा को भी सुकून मिलेगा उस चीज़ से ना। ऐसा नहीं होगा कि हाँ काम किया, डेस्क जॉब है, खत्म, ठीक है, आपको अच्छा लगेगा। और यहाँ पे नाइन ऑफ पेंटिकल्स की भी एनर्जी है। अब देखिए यहाँ पे अबंडेंस वाला सारा एस्पेक्ट है, ठीक है, ये ग्रीनरी है, ये पेंटिकल्स हैं, इस लेडी के कपड़े देखिए, अटायर देखिए, बिल्कुल रानी महारानी की तरह से है और कंटेंटेड है और खुश है और हैप्पी है और अपनी लाइफ में ना जिसे कहते हैं कि अब और कुछ नहीं चाहिए, उस तरह का एस्पेक्ट। तो ऐसा फील करेंगे आप 2024 में कि भगवान का दिया मेरे पास सब कुछ है, ठीक है। एक इंसान के पास सब कुछ हो सकता है और वो फील कर सकता है कि मेरे पास कुछ भी नहीं है, और एक इंसान के पास कुछ हो सकता है, वो कहेगा कि मेरे पास तो सब कुछ है। तो आपकी एनर्जी, आपका ऑरा, आपके सोच विचार, आपके फाइनेंसेस कुछ इस तरह से ग्रो करेंगे 2024 में कि आपको ऐसा फील होगा कि मेरे पास सब कुछ है, और लिटरली आपके पास सब कुछ होगा जो आप चाहते हैं। आप घर चाहते हैं तो आपके पास घर होगा, आप गाड़ी चाहते हैं तो आपके पास गाड़ी होगी, ठीक है। आप फाइनेंसेस चाहते हैं, आप सेविंग्स चाहते हैं तो आपके पास सेविंग्स होंगी, फाइनेंसेस आपके ग्रो करेंगे, ठीक है। बशर्ते पूरी रीडिंग में जो मैंने बोला है वो आपको सारा कुछ करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, स्किल्स को डेवलप करना पड़ेगा, पैशन को डेवलप करना पड़ेगा, क्लियर गोल्स रखने पड़ेंगे, प्रेसिजन के साथ डिसीजन लेने पड़ेंगे, ठीक है, और नेगेटिविटी को छोड़ना पड़ेगा और पुराना जो कुछ हुआ है उसको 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 छोड़ के, उसको let go करके मूव ऑन भी करना पड़ेगा। सो इस तरह का यहाँ पर ढेर सारा सा करियर का, ग्रोथ का, मनी का, फाइनेंसेस का एस्पेक्ट है जो मेरे हिसाब से तो बहुत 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 पॉजिटिव है। इस पॉजिटिव सी रीडिंग को प्लीज क्लेम कीजिएगा, ठीक है, और मुझे बताइएगा रीडिंग कैसी लगी है आपको। यहाँ पे टेन ऑफ पेंटिकल्स है, लास्ट कार्ड है, लास्ट के लिए इसको बचाया था क्योंकि ये डील है भाई। टेन ऑफ पेंटिकल्स जो है ना, ये बड़ा ही ऑस्पिशियस, शुभ मानते हैं इसको। हम्म हो सकता है इससे बड़े भी तो कार्ड होते हैं ना, लेकिन इसको सबसे शुभ मानते हैं। टेन ऑफ पेंटिकल्स से ऊपर पेंटिकल्स वाली एनर्जी कोई हो नहीं सकती। वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया, five six seven eight nine ten, ठीक है। तो आपके पास सेवन भी आया है, यहाँ पे नाइन भी आया है और टेन भी आया है। इससे आपको क्या पता चल रहा है, ठीक है, आप रीडिंग नहीं करते, आप टैरो नहीं पढ़ सकते, लेकिन क्या पता चल रहा है कि प्रोग्रेसिव कहीं ना कहीं सक्सेस है।
ऐसा नहीं है कि एकदम कहीं से आ गया, आप ही स्टेप बाय स्टेप जा रहे हैं और ग्रो कर रहे हैं, यानी कि प्रोग्रेशन है, प्रोग्रेस कर रहे हैं आप लोग ना अपने करियर में, अपने फाइनेंसेस में, उनको ग्रो ही करते जा रहे हैं। और यहाँ पे टेन ऑफ पेंटिकल्स के थ्रू तो जिसे कहते हैं ना एट पार लेवल वाली हैप्पीनेस होती है ये। टेन ऑफ पेंटिकल्स जो है बहुत ज्यादा ऑस्पिशियस इसको मानते हैं, कहीं ना कहीं फैमिली रीयूनियन के भी कार्ड होते हैं ये। तो हो सकता है जो मैंने बोला है कि आपकी फैमिली में भी कहीं ना कहीं आपके करियर को लेके आपकी <clears throat> जो ड्रीम्स हैं जो फैमिली वालों से डिफरेंट हैं, ठीक है, जो आपके वर्क एथिक्स हैं, हो सकता है वो आपके फैमिली वालों से डिफरेंट हो, हो सकता है फैमिली वाले कह रहे हो कि आप ये करो लेकिन आप कुछ और करना चाहते हैं, तो उसको लेके भी बहुत सारी जो तनातनी थी दोनों पार्टीज के बीच में, तो 2024 में आप कुछ ऐसा कर दिखाएंगे गाइज कि आपके फैमिली वाले कहेंगे कि ठीक है तूने ये डिसीजन लिया और तूने प्रूव करके दिखाया कि तू ठीक था या तू ठीक थी। तो इस तरह का एस्पेक्ट रहने वाला है कि वही फैमिली वाले जिनके खिलाफ आप खड़े हुए थे और जो आपके खिलाफ खड़े हुए थे, जो आपको ऐसा फील कराते हैं वही आपको ऐसा फील कराएंगे, यानी कि बिल्कुल ही अच्छा, कंटेंटेड, हैप्पी, ठीक है, हैप्पी गो लकी। सो ढेर सारा यहाँ पे ना फैमिली रीयूनियन का भी कार्ड है और ढेर सारे लोगों के केस में सेलिब्रेशन है और ढेर सारे लोग हैं जो अपने पुश्तैनी घरों में जाएंगे बहुत सालों बाद किसी सेलिब्रेशन को लेके, और फैमिली रीयूनियन होती है। बहुत बार कुछ लोग होते हैं जिनसे हम बहुत बहुत साल से नहीं मिले होते हैं, तो कहीं ना कहीं वो आएंगे। और ढेर सारे लोगों के यहाँ पे सेलिब्रेशन है, हाउस वार्मिंग पार्टीज हैं, ढेर सारे लोगों के लिए यहाँ पे सक्सेस पार्टीज भी हैं ये, और ढेर सारे लोगों के लिए ये शादी, एंगेजमेंट, रोका, इस तरह का एस्पेक्ट भी है। हम्म, क्योंकि जब आप करियर में ग्रोथ करते हैं तो आपके लिए रिश्ते भी बहुत आते हैं, वो भी एक बिल्कुल जेन्युइन सी चीज़ है कि एक चीज़ है तो दूसरी भी होगी, और आप भी अब कहीं ना कहीं सेटल डाउन होने के बारे में 2024 में सोचेंगे और ये हो पाएगा। और घर वालों की मर्जी से, घर वालों की खुशी से होगी ये शादी और सारा सेलिब्रेशन। और जो दिल का मलाल था ना कभी, जो दिल का मलाल था, चाहे उनके मन में था चाहे आपके मन में था, तो वो दिल का मलाल जो है यहाँ पे मैं ठीक होते हुए देख पा रही हूँ। सो बहुत ही प्यारी सी रीडिंग है और बहुत ही प्यारे से टोन पे ये ख़त्म हुई है। सो यहाँ पे ना हम अपने लिए देखेंगे एक दो गाइडेंसेस क्या हैं, ठीक है, कि 2024 में रिगार्डिंग करियर और फाइनेंस और ग्रोथ एंड मनी हमारे लिए क्या गाइडेंसेस हैं। हम्म, थंडरबोल्ट का कार्ड है, ठीक है, और यहाँ पे एग्जॉशन है। मैं आपको दिखाऊंगी कार्ड्स ना कैसे ना कार्ड्स क्या करते हैं। कार्ड्स की ना मुझे लगता है आपस में ना बातचीत होती है, ठीक है। अब ये कार्ड्स यहाँ पे निकले हैं, ये कार्ड्स यहाँ पे रखे हुए, मुझे लगता है ये ना आपस में बातचीत करते हैं कि ठीक है हम ना तुम्हारी ही कहानी को रिपीट करेंगे। अब ये देखिए एग्जॉशन का कार्ड है, हम्म, और ये है यहाँ पे नाइन ऑफ वॉन्ड्स, और ये भी नाइन ही कार्ड है, और ये दोनों कार्ड ना अलग अलग डेक से एक ही हैं। अब यहाँ पे इसको एग्जॉशन बोल दिया है और यहाँ पे इसको नाइन ऑफ वॉन्ड्स बोल दिया है, लेकिन अगर आप इस इंसान को देखें, नाइन को भूल जाएं, वॉन्ड्स को भूल जाएं, तो ये थक गया है। वेयर आउट बोला था ना मैंने, थक गया है, वेयर आउट कंप्लीटली टूट गया है, टूटने की हद तक थक गया है, अब उसको आराम चाहिए है, ठीक है। सो आप जो भी काम करेंगे 2024 में, अब ये गाइडेंस में आया है तो अलग तरह से इसको पढ़ दूंगी मैं कि आपने ना अपने आप को इस तरह से एग्जॉस्टेड नहीं करना है, ठीक है। अपनी एनर्जी को, अपने टाइम को, अपने रिसोर्सेज को सही जगह पे, सही लोगों के साथ, सही टाइम पे खर्च करना है। सो यहाँ पे है, और यहाँ पे है माइजर का कार्ड है आप लोगों के लिए, ठीक है। अब माइजर का कार्ड यहाँ पे इसको बोला माइजर है, लेकिन जो मैं पिक कर पा रही हूँ यहाँ पे चोरी का एस्पेक्ट है कुछ। सो हो सकता है आपके वर्क प्लेस पे कुछ इस तरह के लोग हों, जब 2024 में आप ग्रो करने लगें, ठीक है, तो वो आपसे जेलस फील करें, और ये होता है। सक्सेस हमारे को अकेला करती है, ठीक है। हो सकता है अब तक आप चार लोगों के साथ चिल करते हो, लेकिन जब आप सक्सेस की सीढ़ियां चढ़ें तो वो चार लोग आपसे जेलसी करेंगे, क्योंकि आप टॉप पे जाने लगे हैं, टॉप पे जाके आप अकेले रहते हैं। ये सच है। पुराने लोग छूटते हैं, नए लोग मिलते हैं। तो यहाँ पे चोरी का एस्पेक्ट है, ये इंसान जैसे कुछ चुरा के भाग रहा है। तो हो सकता है गाइस आप बहुत बहुत एहतियात बरतिएगा अपने वर्क प्लेस पे, अपने काम के रिगार्डिंग जो भी सामान है आपके, pen drives and all documents, soft copies, hard copies जो भी हैं, बहुत सही तरीके से रखिएगा, क्योंकि यहाँ पे ना फिजिकली चीजें चोरी होने का ढेर सारा एस्पेक्ट है 2024 में। और ये थंडरबोल्ट वाला कार्ड है और ये होगा ही होगा 2024 में, ये कभी भी हो सकता है, हो सकता है ये हो चुका हो, 90% लोगों के केस में ये हो चुका है। जब चीजें हद से ज्यादा टॉक्सिक हो जाती हैं, जब बुराई अपनी एक चीज को, एक लिमिट को क्रॉस कर देती है, तो वो भगवान ही करते हैं थंडरबोल्ट, ठीक है। तो इस तरह का एस्केलेट कर देते हैं सिचुएशन को कि मरता क्या ना करता, आपको जॉब छोड़नी पड़ेगी, जॉब को आपको छोड़ना पड़ेगा, वहां पे बहुत ज्यादा टॉक्सिसिटी है, आज नहीं तो कल आपको छोड़ना पड़ेगा, या हो सकता है कुछ इस तरह की परिस्थिति बने कि आपको छोड़ना ही पड़े। एंड यहाँ पे राइपनेस का कार्ड है, तो 2024 राइपनेस को अगर मैं देखूं कि एक फल पकता है, बहुत मीठा हो जाता है, तो पेशेंस, तो यहाँ पे अगर मैं पिक कर पा रही हूँ मैसेज आप लोगों के लिए 2000 में है कि विद पेशेंस आपको चलना है। ज़्यादा ज़्यादा जल्दी जल्दी ग्रो करने के चक्कर में ना इम्पेशेंट नहीं होना है और खुद को एग्जॉस्ट नहीं कर लेना है कि चार दिन का काम एक दिन में ही करना है। बाय एंड बाय चलना है, मोमेंट टू मोमेंट चलना है। जिस ईश्वर ने आपको इस परिस्थिति से निकाला है, ठीक है, जिन्होंने आपका हाथ संभाला है, आपको सहारा दिया है, वो आपको आ, सब कुछ देंगे जो आप डिजर्व करते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे आपने पेशेंस के साथ चलना है, क्योंकि जब फल पक जाएगा तभी मीठा लगेगा और तभी उसका खाने का आनंद भी बहुत अच्छा होगा। सो ये स्कॉर्पियो सोल ट्राइब आप लोगों की बड़ी प्यारी सी रीडिंग थी। लाइक कीजिएगा रीडिंग को और कमेंट करके बताइएगा आपने कहाँ कहाँ कैसे कैसे रेजोनेट किया। और आप इस रीडिंग को किसी और स्कॉर्पियो सोल ट्राइब के साथ शेयर भी कर सकते हैं, because sharing is caring. और अगर आपको मेरा स्टफ, मेरा वीडियो, मेरा कंटेंट अच्छा लग रहा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा। So God bless you all.